नमस्कार शिक्षार्थियों, पुनः स्वागत है। डोमेन नाम सफलतापूर्वक खरीदने के बाद अब अपनी वेबसाइट के लिए Webhosting खरीदने का समय आ गया है। इस वीडियो में सबसे पहले मैं समझाऊंगा कि Webhosting का अर्थ क्या है, फिर मैं विभिन्न प्रतिष्ठित Webhosting सेवा प्रदाताओं से Webhosting खरीदने की प्रक्रिया समझाऊंगा। आइए शुरू करते हैं। तो Webhosting क्या है? जैसा कि आप जानते हैं, आपको अपनी वेबसाइट को सर्वर पर कहीं स्टोर करने के लिए एक जगह की आवश्यकता होती है जिसे होस्टिंग कहा जाता है। इसे कहां से खरीदें? उत्तर Webhosting सेवा प्रदाता है। डोमेन नाम सेवा प्रदाताओं के समान बड़ी संख्या में Webhosting सेवा प्रदाता हैं जहां से आप अपनी वेबसाइटों को संग्रहीत करने के लिए सर्वर पर जगह खरीद सकते हैं। जैसे हमारे पास HostGator, BigRock, GoDaddy, Bluehost और कई अन्य सेवा प्रदाता हैं। आइए इसे खरीदने की प्रक्रिया को समझते हैं। साइट www.hostgator.in पर जाएं या विवरण में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। अभी आरंभ करें पर क्लिक करें। इस पेज पर सबसे पहला काम जो आपको करना है वह है सर्वर लोकेशन का चयन करना। यदि आप भारत से हैं तो आपको भारत का चयन करना होगा, न कि यूएसए का। आप यहां देखेंगे कि स्टार्टर, हैचलिंग, बेबी और बिजनेस जैसे चार अलग अलग प्लान हैं। हर प्लान में अलग अलग फीचर्स हैं और उसी हिसाब से कीमतें तय की गई हैं। जैसे स्टार्टर और हैचलिंग प्लान के तहत आप केवल एक डोमेन नाम होस्ट कर सकते हैं, जबकि बेबी और बिजनेस प्लान के तहत आप एक ही होस्टिंग पर असीमित डोमेन होस्ट कर सकते हैं। इस स्तर पर हम केवल एक डोमेन होस्ट करने जा रहे हैं, इसलिए मैं आपको स्टार्टर योजना अपनाने की सलाह देता हूं। स्टार्टर योजना के लिए जाएं। इस प्लान में single domain, 10 GB disk space, 10 GB transfer, 5 email account और प्री एसएसएल सर्टिफिकेट शामिल है। सीखने के उद्देश्य से यह पर्याप्त से भी अधिक है। अब आपको इस ड्रॉप डाउन मेनू से अपनी Webhosting की अवधि का चयन करना होगा।
ये स्पष्ट है कि लंबी अवधि की योजनाएं लागत प्रभावी हैं, लेकिन पाठ्यक्रम की आवश्यकताओं के अनुसार हमें अपनी वेबसाइट को कम से कम तीन महीने तक सक्रिय रखना होगा। इसलिए तीन महीने का प्लान अपनाएं। इसके बाद ये पूछता है, क्या आपके पास अपनी होस्टिंग योजना के लिए पहले से ही एक डोमेन है? हाँ, हम कर सकते हैं। हमने इसे पहले ही गोडैडी से खरीद लिया है। हाँ पर क्लिक करें और यहाँ अपना डोमेन नाम दर्ज करें। मेरे मामले में ये dmooch.in था। अब यहाँ बहुत महत्वपूर्ण बिंदु ये है कि हम इस स्तर पर कोई अतिरिक्त सेवा नहीं खरीदने जा रहे हैं, इसलिए सभी विकल्पों को अनचेक करें और जारी रखें। यह आपके आदेश का सारांश है। सुनिश्चित करें कि सब कुछ आपके चयन के अनुसार है। अगर चीजें ठीक हैं तो जारी रखें पर क्लिक करें। अब आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना होगा और लॉगिन करने के लिए कई विकल्प हैं जैसे गूगल, फेसबुक या आप अपना अकाउंट बना सकते हैं। चूंकि होस्टगेटर पर मेरा खाता पहले से ही है, मैं अपने क्रेडेंशियल्स के साथ साइन इन करूंगा। यहाँ फिर से आपके पास भुगतान के लिए कई विकल्प हैं और अपनी सुविधा के आधार पर आप संबंधित विकल्प का चयन कर सकते हैं और भुगतान प्रक्रिया पूरी कर सकते हैं। बधाई हो, आपने सफलतापूर्वक ऑर्डर दे दिया है। कुछ ही सेकंड में आपको होस्टगेटर से पुष्टिकरण मेल प्राप्त होगा। मुझे ये जांच करना है। प्रोजेक्ट लाइन पूरी हो गई। dmooch.in के लिए सिंगल डोमेन linux होस्टिंग जोड़ी गई। यह मेल भविष्य में उपयोग के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए इसकी कॉपी कहीं और भी सेव कर लें। चूंकि हमें इस मेल को बार बार देखना पड़ता है, कृपया भविष्य के संदर्भ के लिए गोडैडी और होस्टगेटर के सभी पासवर्ड सुरक्षित स्थान पर सहेजें। तो ये थी डोमेन नेम और होस्टिंग खरीदने की प्रक्रिया। तो बधाई हो, आपने Webhosting खरीदने की प्रक्रिया सफलतापूर्वक पूरी कर ली है। मुझे आशा है कि आपको ये प्रक्रिया बहुत सरल लगी होगी। लेकिन एक बात याद रखें, आपने डोमेन नाम और Webhosting दो अलग अलग सेवा प्रदाताओं से खरीदी है। तो इसलिए आइए अगली चुनौती की ओर बढ़ें।